देखिए जी, बस को चलाने के लिए या फिर ट्रक को चलाने के लिए भारत में Driving Licence जो बनता है तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन आपको ये भी पहले ही बता देता हूँ कि जो बस और ट्रक होती हैं इनमें दो कैटेगरीज होती हैं। ये कैटेगरीज के ऊपर डिवाइड कर दिया गया है। इनको अगर आप ध्यानपूर्वक अगर समझेंगे, देखेंगे वीडियो अंत तक, तभी समझ पाएंगे किस प्रकार का लाइसेंस की आवश्यकता हमें है। क्योंकि आप सभी का जो है नीड, बेसिक नीड जो होता है वो अलग-अलग हो सकता है, तो इसके लिए आपको वीडियो अंत तक ध्यानपूर्वक समझना चाहिए। चलिए आपको समझाते हैं। देखिए, बस और ट्रक को चलाने के लिए भारत में जो लाइसेंस बनता है वो दो मानकों पर आधारित कर दिया गया है। तो सबसे पहला इसमें मानक क्या होता है कि अगर जो आपकी अगर बस, सबसे पहले बस बस की बात कर लेते हैं, बाद में आपको ट्रक की बता दूंगा। तो बस के में जो है वो कुछ इस प्रकार से है कि अगर आप बस चलाना चाहते हैं तो इसका जो मानक है वो है यहाँ पर थर्टी सीट्स। जी हाँ दोस्तों, अगर आप थर्टी सीट्स के अंदर की जो भी बसेस होती हैं उनको चलाना चाहते हैं, थर्टी सीट्स की कैपेसिटी के अंदर की बसेस को चलाने के लिए आपको ट्रांस लाइसेंस बनवाना पड़ेगा। ये भी एक हैवी लाइसेंस का ही एक पार्ट होता है जिसको ट्रांस लाइसेंस से नाम जाना जाता है। Trans licence is basically is also part of heavy licence and it is a combo licence. ये कॉम्बो लाइसेंस होता है, समझ लीजिए, आपको आगे पता चल जाएगा क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ। तो आपको अगर थर्टी सीट के अंदर की बस चलानी है तो आपको ट्रांस लाइसेंस बनवाना चाहिए, ठीक है। नंबर दूसरा यहाँ पर बस में ही बता देता हूँ, तो जो दूसरा मानक, दूसरा क्राइटेरिया है वो है तीस सीट से अबव की। और जो भी स्टेट वहाँ पर गवर्नमेंट की बसेस हैं, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की बसेस हैं, ट्रांसपोर्ट सेक्टर की जो भी राजकीय बसेस होती हैं उनको चलाने के लिए आपको अलग से, क्योंकि उनमें थर्टी सीट से एक्स्ट्रा सीट्स होती हैं, तो ऐसी जो बड़ी लग्जरी बसेस होती हैं, वोल्वो की बसेस होती हैं, इनको चलाने के लिए आपको हैवी लाइसेंस बनाना पड़ता है जिसका नाम होता है एच पी एम बी, यानी कि हैवी पैसेंजर मोटर व्हीकल्स। तो आप लोग ध्यान से समझ लीजिए, ये तीस सीट से ज़्यादा अगर बस चलानी है तो H P M B licence बनवाइए, तीस सीट से अंदर की बस चलानी है तो ट्रांस लाइसेंस बनवाइए। समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ। अब बात कर लेते हैं ट्रक की। जी हाँ, तो ट्रक को चलाने के लिए आपको कौन सा लाइसेंस बनवाना पड़ेगा? तो ट्रक भी इसमें दो भी दो सिनेरियोज हैं, दो मानक। तो सबसे पहला मानक जो है क्राइटेरिया वो बता देता हूँ। तो ट्रक को चलाने के लिए अगर आपकी ट्रक का वजन कुल दस हज़ार किलोग्राम के अंदर आता है, समझ लीजिए ध्यानपूर्वक, ये आपको कोई इतने डीप जानकारी नहीं देगा, दस हज़ार के जी के अंदर तक की बसेस को चलाने के लिए आप ट्रांस लाइसेंस बनवा सकते हैं। मैंने आपको पहले बताया था ना कि trans licence is a combo licence. ये ट्रांस लाइसेंस बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है इंडिया में। इससे आप दोनों प्रकार की बस और ट्रक दोनों चला सकते हैं, दोनों गाड़ियां, चाहे वो पैसेंजर व्हीकल हो चाहे पर गुड्स व्हीकल हो। तो गुड्स व्हीकल्स में अगर दस हज़ार किलोग्राम के अंदर की गाड़ी चलानी है ट्रक, तो उसके लिए आपको ट्रांस लाइसेंस बनवाना चाहिए। और भाई और बहनों, अगर यहाँ पर दूसरा जो मानक करता है वो दस हज़ार किलोग्राम से अधिक की जो ट्रक होती हैं, ट्रक उसमें ट्रक क्या उसमें जो कंटेनर हैं, लॉरीज हैं, ये भी आ जाते हैं। तो इनको चलाने के लिए जो बड़ी बड़ी व्हीकल्स होती हैं, one state to other state, inter state travel करती हैं, उन सभी को चलाने के लिए आपको अलग से एच जी एम बी या फिर एस टी वी समझ लीजिए, हैवी ट्रांस व्हीकल्स लाइसेंस और उसके साथ में हैवी गुड्स मोटर व्हीकल्स, तो ये दो लाइसेंस इसमें होते हैं। तो अगर आप कंटेनर चलाना चाहते हैं तो हैवी ट्रांस व्हीकल्स आपको लाइसेंस बनवाना पड़ेगा, और अगर आप दस हज़ार किलोग्राम से अधिक के आपका जो मालवाहक वाहन है, गुड्स व्हीकल है, उसको चलाना चाहते हैं लॉरी कंटेनर्स को छोड़ के, तो, तो भी जितनी भी वहाँ पर गाड़ियाँ आएंगी ट्रक्स में, उन सभी को चलाने के लिए आपको H G M B heavy goods motor vehicle driving licence बनवाना पड़ेगा। समझ लीजिए आप इसको ध्यानपूर्वक, अगर ना समझे हो तो वीडियो एक बार फिर से जाइए, शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया है। अगर कोई डाउट, कोई क्वेश्चन अभी भी हो तो बेझिझक आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर पर्सनल एडवाइस एंड सुझाव के लिए आप हमें इंस्टाग्राम एक्स पर जुड़कर प्रश्न पूछ सकते हैं, सुझाव भी दे सकते हैं। At the rate technical Alokji handle नाम से अवेलेबल है। नीचे जाइए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक Social Media Handles का साथ साथ WhatsApp चैनल का, Telegram चैनल का मिल जाएगा, उसको जाकर ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारे डाउट और क्वेश्चन वहाँ पर आपके क्लियर होते रहते हैं, उस ग्रुप को जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है जी। तो यहाँ तक वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ नए वीडियो में टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए लाइक शेयर नहीं किया वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है जी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।